सर फरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में हैं देखना है जूर कितना बासुए का दिल में हैं नमस्ते दोस्तों आज है 26 जुलाई और 26 जुलाई की तारीक भारतिय इत्यास में भौती महत्वपुन स्थान रखती है क्योंकि आज ही के दिन भारतिय सेना ने पाकिस्तानी सेना को खदेड दिया था और कारगिल विजय प्राप्त की थी कारगिल के युद्ध में शहीद्वे सभी शहीदों को मशचत्चत नमन करती हूं और उन्हें अपने सच्चे मन से श्रधानजली अर्पित करती हूं वतन के लिए अपने प्राणों को न्योचावर करने वाले शहीदों की शहादत कभी भी व्यर्थ नहीं जाती जिन शहीदों ने अपने प्राणों की बाजी लगाई उन्हें की बदोलत कश्मीर आज भारत का हिस्सा है इस युद में सेंकडों सेनिकों ने अपने प्राण न्योचावर कर दिये थे राजस्थान के भी 60 शहीद वे थे और इनमें से काफी सारे ऐसे थे जिनकी शाद्या नहीं हुई थी और कुछ ऐसे भी थे जिनोंने अपने संतान का मुह नहीं देखा था और उनके शहीद होने के बाद उनकी पत्नियों ने उनकी संतानों को जन गया था हम सोच सकते हैं कि जिस परिवार से एक बेटा जला जाता है जो एक मात्र जीने का सहारा होता है वो भी यहीं चला जाए तो छोटे-छोटे मासुम बच्चों पर और परिवार के बुजूर् पिता पर और पत्नी पर क्या बिखती है यह हम समझ सकते हैं और इसे युद के दोराने बहुत सारे हमारे सैनिक के गायल भीवे जो आज अपनी आंकों देखा हाले बयां करते हैं और वे वीरता की कहानिया हमें सुनाते हैं करगिल विजे दिवस हर साल हमें 1999 में के करगिल संगर्श में भारत की सफल और निर्नायक जीत की याद दिलाता हैं और अवसर देता है कि हम भारतिय सेना के शोरिये प्राकरम को सरहाने के साथ शहीदों के बलिदान को शर्धान जली अर्पित करें अपने बच्चों में भावनाएं पैदा करें कि वो शहीदों और शहीदों के परिवार जनों के प्रती समवेदन शिल रहें करगिल युद्ध भारत पाक नेंतरन रेखा पर करगिल और द्रास चेत्र के श्रीनगर लेहे नैशनल हाईवे से सटे उंचे और दूरगम पहाडों पर लड़ा गया था भारतिय सेना ने इस युद्ध में 26 जुलाई को अदम में साहस और प्राक्रम दिखाते वे पाकिस्तानी घुसपेटियों को अपनी सिमा से भार खदेडने में काम्याभी हासिल की थी भारत पाकिस्तान के बीच में नियंत्रन रिखा के सम्मान का जो एक समझोता था उसके उलंगन का ही नतीजा था करगिल युद्ध जबकि कुछ महीने पहले ही भारतिय परधान मंत्री श्रीवान अटल बिहारी वाजपेई जी ने लाहोर की बस यात्रा की थी और पाकिस्तान के साथ मैत्री पूर्ण संबंद बनाई रखने की संदी पर दोनों देशों के बरधान मंत्रियों ने हस्ताक्षर की थे पाकिस्तान में उस समय परवेज मुशरफ की सरकार थी जनरल परवेज मुशरफ एक तरफ यह अंतराश्चे समझोते का उलंगन था करगी लिवद तो दूसरी तरफ पडोसी देश के द्वारा किया गया विश्वास घात था तब से आज तक दोनों देश आपसी रिष्टे बहतर करने में ऐस अपल रहे हैं क्योंकि पाकिस्तान अपनी कलूशित मान सिकता और द्वेश पूर्ण भावना को नहीं छोड़ पा रहा है पाकिस्तान आज तक इसका खाम्याजा समाजी के राजनेतिक आर्थिक तोर पर उठा रहा है पिछले कुछ वर्षों में की गई सर्जिकल स्ट्राइक बाला कोट एर स्ट्राइक भी इसी का परिणाम है आज पाकिस्तान के आर्थिक हालात कितने बुरे हैं पूरी दुनिया इससे वाकिफ है करगिल युद के बारे में देश के जन जन को पता है क्योंकि युद का वीवरण टीवी चैनलों के माध्यम से घर घर तक पहुँच रहा था इस युद में लगबग उने 600 सैनिकों ने अपने जीवन का सर्वच बलिदान दिया था और लगबग 1400 सैनिक घायल वे थे करगिल युद के समय उस इलाके में तो युनिट और सैनिक पहले से ही न्युक्त थे कश्मीर घाटी में आतंगवादियों की गतिविधियां रोकने के लिए न्युक्त जो युनिट और सैनिक थे वो भी करगिल में फेज दिये गए थे उसमें उनके पास उसी के अनुरूप गोला और हत्यार थे और जो आतंगवादि थे वो पहले से ही सोजी समझी साजिश के तहते घुसपेट के बैठे थे भारती से लावी गोला बारूद हत्यार था उनी से घुसपेटियों का मुकाबला किया और बाद में जब घुसपेटियों की तादाद और उनकी तयारियों का सही जायजा कुछ कमांडरों को हसिल वा तो कुछे विराम लेकर सारी तयारियां की गई जो खामिया थी उनको दूर किया गया और साथ ही नई इनूटों को लाया गया और बाद में नई तयारी नई प्लानिंग के साथ है ओर्डिनेटेड हमला क्या गया और इस दोरान आर्टलरी विशेश तोर पर बोफोर्स गन की इस लड़ाई को निर्णायक चणों में पहुँचाने में एहम भूमी का रही करगिल युद के दोरान गुस पेठियों और दुश्मन की सप्लाई लाइन को बादित करने बरबाद करने में वायु सेना की भी एहम भूमी का रही थी करगिल युद में निर्णायक भूमी का निभाने वाली इनफैंट्री युनिटों में 18 ग्रेनेडियर्स, 13 जम्मू एंड कश्मी राइफल्स, 13 जाट रेजिमेंट, 8 सिक रेजिमेंट, 2 राजबुताना राइफल्स और 5 पैरा रेजिमेंट, कई अन्या इनफैंट्री और युनिट और रेजिमेंट सामिल थी, करगिल युद के दोरान इन सभी युनिटों के भादूर व शहीद सैनिकों को विभिन गैलेंट्री मेडल से सम्मानित क्या गया था, आज तो हर इनफैंट्री बटालियन आधुनिक्तम, आटोमेटिक परसनल हतियार व संचार प्रोकेटिंग राडार को शामिल किया गया है, आज भारतिय सेना उंची बरफिली चोटियों और पहाडों के सभी मोर्चों पर निर्णाइक जीत के लिए पहले से जदा मजबूती के साथ तैनात और तयार है। करगिल की पहाडियों पर कबजा कर लिया था और आठ मई को भारतिय सेना को इसकी जानकारी मिली तब ओप्रेशन विजय शुरू हुआ था। फेराया गया था। यह युद्ध उंचाई वाले इलाकों पर था भारतिय जवानों को लड़ने में काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ा था। क्योंकि जो घुस पेटे थे वे उंची चोटियों पर बैठे थे उपर से कभी पत्थर कभी हत्यार से हक आकरमन कर रहे थे। और भारतिय सेना नीची तलहटी में थी जहां पर चड़ाई करना और पूरी तरह से उनका जायजा लेना भहुती कठिन काम था। लेकिन भहुती कठिन वीप्रिक प्रिस्थितियों में भारतिय सेना ने अपने एदम में साहस का प्रीचे दिया। और अन्ततह जो पाकिस्तानी घुसपेटे थे उन्हें खदेड दिया। और जो कश्मीर अतिकृत हमारा भारत का जो चेत्र था। उस पर विजय प्राप्त की। और वहां पर गर्व से जंडा तिरंगा लहराता है आज भी। 30,000 भारते सेनिकों ने इस युद में अपनी बहादूरी का लोहा मनवाया था और 527 अफसर और जवान इस युद में शहीद हुए थे और सभी के उम्रे 19-35 साल की बीच में थे। वतन के लिए अपने प्राणों की बाजी लगाने वाले सभी शहीदों को मैं एक बाद पुने श्रस्चत नमन करती हूँ। शहीदों की चिताओं पर लगेंगे हर बरस मेले वतन पर मिटने वालों का बाकली यही मिशा होगा। शहीदों को श्रधांजली देने के लिए ही आज हमारे पधान मंतरी करगिल में दुनिया की सबसे उची सुरंग का काम शुरू करेंगे। करगिल विजय दिवस की 25 सालगीरे पर पधान मंतरी नरेंदर मोदी द्रास जाएंगे और वहाँ पर सरवच बलिदान देने वाली शहीदों को श्रधा सुमन अफिक करने के बाद 15,800 फिट उपर दुनिया की सबसे उची सड़क सुरंग का काम वर्च्वल विसपोट कर परंग का नाम सिनकुल ला होगा जो चार किलोमेटर लंबी जुड़वां तानल लेह को हर मोसम में देश के बाकी हिसों से जोड़े रखने का काम करेगी। उनके मन में भी अपने देश पर मर मिटने का जज़वा हर वक्त सवा जयता है। एक चापक क्या मेरा अपने कर रहा है बुर्णान को। एवतन एवतन हमको तेरी कसम तेरी राहों में जान तक लता जाएंगे। फूल क्या चीज है तेरी कदमों पे हम भैट अपनी सरूं की चड़ा जाएंगे। एवतन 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 जेहिंद जेह भार। जाएंगे। झाल